Hello friends, welcome back to my YouTube channel the Vani classes. Friends, इस वीडियो में हम बात करेंगे developing study skills using thesaurus, dictionary and encyclopedia. हम इन तीनों टॉपिक्स के बारे में ब्रीफली डिस्कस करेंगे, तो इसलिए वीडियो को एंड तक देखना। और जो लर्नर्स न्यू हैं इस चैनल पर, वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि नेक्स्ट जो भी वीडियोस आए उनकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप सबसे पहले वीडियोस को देख सको। और मैं इससे पहले इस सब्जेक्ट के अदर टॉपिक्स की वीडियोस भी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा उस पूरी playlist का, जिसका नाम है text reading and reflection BEd first semester short notes. तो आप वहाँ से उनको भी देख सकते हो, ठीक है। सो चलिए अभी बात करते हैं इस टॉपिक की। सबसे पहले है THESAURUS, कि THESAURUS क्या होते हैं, ठीक है। सो THESAURUS एक बुक होती है, ठीक है, that list words in group of synonyms. Synonyms ऐसे शब्द होते हैं जिनका सेम मीनिंग होता है, ठीक है। सो, उस तरह के वर्ड्स को इसमें लिस्ट किया गया होता है THESAURUS में। And the thesaurus comes from a Greek word. एक ग्रीक वर्ड से ये शब्द आया है जिसका मतलब है फॉर ट्रेजर। ट्रेजर यानी कि कोई खजाना। सो, इसमें शब्दों का खजाना होता है जो THESAURUS होता है उसमें। सो, वहाँ से ये शब्द लिया गया है। The thesaurus is a tool students can use to search synonyms and sometimes antonyms of words. कि ये एक टूल है, एक टूल की तरह काम करता है स्टूडेंट्स के लिए, जिसमें वो सर्च कर सकते हैं सिनोनिम्स को और एंटोनिम्स को भी उसमें सर्च किया जाता है sometimes. And synonyms are words. Synonym उस तरह के वर्ड होते हैं जिसका सेम मीनिंग होता है, ठीक है, जो हम वर्ड सर्च करते हैं उससे सेम मीनिंग होता है। For example synonym of small, जो स्मॉल शब्द है उसका सिनोनिम है लिटल, ठीक है, यानी कि इन दोनों शब्दों का सेम मीनिंग है बट ये दोनों अलग अलग शब्द हैं। सो this is synonym, इनको हम सर्च कर सकते हैं अपने THESAURUS में। नेक्स्ट है एंटोनिम्स। जो एंटोनिम्स होते हैं वो होते हैं अपोजिट वर्ड्स, कि जिनका उल्टा मीनिंग है उस शब्द के जो आप सर्च कर रहे हो। जैसे जो एंटोनिम है स्मॉल का, उसका एंटोनिम है बिग, है ना, जो स्मॉल वो छोटा, बिग मतलब बड़ा। So this is antonyms and synonyms जिनको हम अपने THESAURUS में सर्च कर सकते हैं। और जो THESAURUS होते हैं वो एक बुक की फॉर्म में भी आते हैं, ठीक है, जैसे dictionary एक बुक होती है उसकी तरह भी THESAURUS आते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस की फॉर्म में भी आते हैं, वेबसाइट या फिर किसी वेब प्रोसेसिंग टूल के रूप में भी THESAURUS पाए जाते हैं, ठीक है, जहाँ पर हम एंटोनिम्स और सिनोनिम्स को सर्च करते हैं, जो पर्यायवाची शब्द और जो विलोम शब्द है उनको सर्च करते हैं, ठीक है।
अब बात करते हैं what are the characteristics of thesaurus. जो THESAURUS होते हैं वो avoid repeating the same words, वो सेम वर्ड्स को अवॉइड करते हैं रिपीट करने से, क्योंकि एक बार ही वो किसी एक शब्द के जितने भी सेम वर्ड्स हैं उनको एक बार लिख देते हैं, ठीक है, रिपीट नहीं होते हैं वो बार बार। Next is find the words student need to express the ideas more effectively and more interestingly. कि THESAURUS में उस तरह के शब्द पाए जाते हैं जिनकी बच्चों को नीड होती है, ठीक है, ताकि वो अपने आइडियाज़ को मोर इफेक्टिवली या फिर मोर इंटरेस्टिंगली एक्सप्रेस कर पाएँ। और जो THESAURUS होते हैं वो बच्चों की हेल्प तब करते हैं जब उनके माइंड में तो उस पर्टिकुलर शब्द का मीनिंग है, बट वो जो वर्ड है वही उनसे स्किप हो गया होता है, वो उसके बारे में ही भूल जाते हैं, ठीक है। सो उस वर्ड को फाइंड करने में THESAURUS उनकी हेल्प करता है। And it broadens vocabulary. Vocabulary obviously broaden होगी, बढ़ेगी, क्योंकि नए नए शब्दों को बच्चा वहाँ से सीख पाएगा through trying out new words and phrases. Next is different sense of word are listed separately. अलग अलग तरह के जो शब्द होते हैं, अलग अलग सेंस के जो शब्द होते हैं, वो सेपरेटली उनको दिया गया होता है THESAURUS में। So these are the characteristics of THESAURUS. अब हम what are the advantages of THESAURUS, कि जो THESAURUS है बच्चे यूज़ कर रहे हैं तो उनका क्या एडवांटेज है और हम क्यों रेकमेंड करेंगे बच्चों को कि आपने THESAURUS का यूज़ करना है। First point is learn new words. बच्चे नए शब्द सीख पाएँगे। जैसे एक शब्द के अनेक मीनिंग हैं, है ना, उसके अनेक सिनोनिम्स, अनेक एंटोनिम्स हैं, सो उसमें से वो नए नए शब्द सीख पाएँगे। नेक्स्ट is, इससे बच्चा मास्टरी गेन कर सकेगा लैंग्वेज में। Next point is help to find out synonyms and antonyms, क्योंकि मेन मोटिव तो THESAURUS का यही है कि सिनोनिम्स और एंटोनिम्स के बारे में बच्चों को बताना है। So this is a point. Next is help to find out suitable words to express ideas, कि एक जो शब्द है वो पूरे एक सेंटेंस का मीनिंग, एक पूरी सेंस ही चेंज कर देता है। इससे बच्चे को हेल्प मिलती है कि वो सुटेबल वर्ड ढूंढ पाए कि वो उसने अपने आइडियाज़ को जिसमें एक्सप्रेस करना है, ठीक है। नेक्स्ट इज वोकेबुलरी इन्हांस होगी बच्चे की, एक्सपैंड होगी क्योंकि न्यू न्यू वो शब्द वहाँ से सीखेगा। Next is make writing more interesting and exciting, कि जो राइटिंग है वो और ज़्यादा इंटरेस्टिंग और एक्साइटिंग बनेगी क्योंकि वो न्यू न्यू शब्दों का वहाँ पर यूज़ करेगा, ठीक है। So this is THESAURUS. Next बात करते हैं हम dictionary की, ठीक है। आप सभी ने कभी ना कभी तो dictionary का यूज़ किया ही होगा और हम बच्चों को भी रेकमेंड करते हैं कि आपने dictionary का यूज़ करना है। dictionary में क्या दिया गया होता है, एक शब्द दिया गया होता है, उसके मीनिंग के बारे में वहाँ पर बात की गई होती है, ठीक है। साथ में कुछ dictionary में ये भी बताया गया होता है कि ये जो शब्द है इसमें कौन सा नाउन का यूज़ हुआ है, कौन सी वर्ब है, कौन सी एडवर्ब या फिर कौन सी कंजक्शन भी इसमें दी गई है, ठीक है। सो वो होती है dictionary.
And in the learning of foreign language students are confronted with the problem of understanding कि जब बच्चे किसी फॉरेन लैंग्वेज को पढ़ते हैं, ठीक है, जो उनकी मातृभाषा नहीं होती, जैसे अगर हम यहाँ पर बात करेंगे इंग्लिश लैंग्वेज की, कि अगर बच्चे इंग्लिश लैंग्वेज को पढ़ रहे हैं तो उनके सामने ये प्रॉब्लम आती है कि वो शब्दों के मीनिंग को अंडरस्टैंड नहीं कर पाते हैं। वो अंडरस्टैंड नहीं कर पाएंगे तो वो टेक्स्ट को नहीं समझ पाएंगे कि ये टेक्स्ट क्या कहना चाहता है। सो, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए dictionary का यूज़ किया जाता है, ठीक है। So meaning of different words can be known by consulting a dictionary. हम बच्चों को ये सलाह देते हैं कि आपको dictionary का यूज़ करना है, आपको वहाँ से शब्दों के मीनिंग के बारे में पढ़ना है। And dictionary is never failing friend of a learner. ये एक नेवर फेलिंग फ्रेंड है लेक लर्नर का, क्योंकि वहाँ पर अनेक शब्द दिए गए होते हैं और वहाँ से हम उन शब्दों के मीनिंग के बारे में पढ़ सकते हैं। It helps the learner in solving the problem of meaning. A good dictionary also teaches many other things than meaning. जैसे कि मैंने आपको बताया, नाउन्स भी दिए गए होते हैं, वर्ब्स, एडवर्ब्स या फिर कंजक्शन भी वहाँ पर दी गई होती हैं उस पर्टिकुलर वर्ड की जो आप वहाँ पर सर्च कर रहे हो। So this is dictionary. Next is क्या क्या एडवांटेज है कि आप dictionary को कंसल्ट करो या फिर आप बच्चों को भी रेकमेंड करो कि आपने dictionary को कंसल्ट करना है। First one is improves knowledge of grammar. इससे बच्चे का ग्रामर का जो नॉलेज है वो इम्प्रूव होता है, ठीक है। Next is student become better learner of the language. बच्चे बेटर लर्नर बनेंगे क्योंकि उनको हर शब्द के मीनिंग के बारे में पता होगा। बच्चों की जो स्पेलिंग है वो भी डेवलप होगी क्योंकि वो जितनी बार पढ़ेंगे, जितनी बार देखेंगे, सो उनकी स्पेलिंग भी वहाँ से डेवलप होती है। Creates good habit of self learning. बच्चे सेल्फ लर्निंग कर सकते हैं अगर उनके पास अपनी dictionary है तो वो खुद से उस शब्द का मीनिंग ढूंढ कर वहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। Next is expand vocabulary. Vocabulary expand होगी क्योंकि वो नए नए शब्द पढ़ेंगे, उनके मीनिंग के बारे में बात करेंगे, जितने शब्द पढ़ेंगे उतनी उनकी वोकेबुलरी एनहांस होगी, ठीक है। Helps in improvement of pronunciation. कुछ dictionary में ये भी बताया जाता है कि ये जो शब्द लिखा गया है उसको प्रोनाउंस कैसे करना है, सो, उससे बच्चे की जो प्रोनाउंसिएशन है वो भी इम्प्रूव होती है, ठीक है। So this is the advantage of consulting a dictionary. अब बात आती है कि आपने बच्चों को ये भी बताना है कि आपको क्या-क्या प्रिकॉशन लेनी है कि जब आपने dictionary से वर्ड्स के मीनिंग को ढूंढना है तो आपने कुछ सावधानियां भी बरतनी होती हैं। फर्स्ट उसमें से है कि आपको राइट dictionary चूज करनी है, आपको शॉर्टकट मेथड्स का नहीं यूज करना है कि बस dictionary है उसमें एक शब्द दिया गया है उसका बस मीनिंग दिया गया है, उस तरह से आपको dictionary का यूज़ नहीं करना है। आपको उस तरह की dictionary लेनी है, आपने बच्चों को ये बताना है जिसमें सब कुछ दिया गया हो, जैसे नाउन्स है, प्रोनाउंसिएशन दी गई है, वर्ब्स या फिर एडवर्ब्स भी वहाँ पर बताई गई हैं। सो वो होती है राइट dictionary, ठीक है।
एंड अगर आप इंग्लिश लैंग्वेज को सिखा रहे हो बच्चों को तो आपने उनको ये बोलना है कि आपने इंग्लिश टू इंग्लिश dictionary का यूज़ करना है कि जहाँ पर शब्द भी इंग्लिश में है और उसका जो मीनिंग है वो भी इंग्लिश में है। बट उसके बाद आपको कोई दिक्कत आती है उसको पढ़ने में, ट्रांसलेट करने में, तब आप मदर टंग वाली dictionary का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। Next is read the introduction. आपने ये बोलना है कि आपको इंट्रोडक्शन पढ़नी है। इंट्रोडक्शन होती है, हर dictionary है उसमें इंट्रोडक्शन दी जाती है कि आपको किस तरह से इस dictionary का यूज़ करना है, ठीक है, आपको किस तरह से वर्ड्स को सर्च करना है इस dictionary में। सो इंट्रोडक्शन रीड करवानी चाहिए। Next is find the section of dictionary with the first letter of word, कि आपका जो वर्ड है, जैसे वर्ड है पीस, तो आपको सर्च करना है पी, कि पी लेटर कहाँ से स्टार्ट हो रहा है उस dictionary में, ठीक है। सो उस तरह से भी लेटर को सर्च किया जाता है किसी dictionary में, ठीक है। So these are the precautions while consulting a dictionary. अब बात करते हैं encyclopedia की। जो encyclopedia होता है वो एक बुक होती है या फिर सेट ऑफ बुक्स होती है जिसमें अलग-अलग सब्जेक्ट्स की इंफॉर्मेशन दी गई होती है या फिर एक ही सब्जेक्ट के डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स की इंफॉर्मेशन दी गई होती है। सो वो होता है encyclopedia, ठीक है। It contains general information about many topics और एरियाज। इसमें जनरल इंफॉर्मेशन दी गई होती है अलग-अलग टॉपिक्स की, अलग-अलग एरियाज की। और जो वर्ड है encyclopedia वो डिराइव हुआ है ग्रीक वर्ड एनकिक्लियोस्पीडिया, जिसका मतलब होता है जर्नल नॉलेज, ठीक है, कि आपको जनरल नॉलेज दिया गया होता है उस encyclopedia में, उसमें हर सब्जेक्ट के बारे में लिखा गया होता है या फिर एक ही सब्जेक्ट के अलग-अलग एस्पेक्ट्स के बारे में उस एक बुक में लिखा गया होता है। And an encyclopedia is used to find information about a person, place और थिंग, कि उसमें इंफॉर्मेशन दी गई होती है किसी पर्सन की, किसी प्लेस की, किसी थिंग पे, किसी थिंग की, वो डिपेंड करता है कि वो किस तरह का आप encyclopedia पढ़ रहे हो। और अलग-अलग आर्टिकल्स दिए गए होते हैं encyclopedia में और वो आर्टिकल्स यूजुअली लॉन्गर होते हैं, ठीक है, contain more information than a dictionary, क्योंकि जो dictionary होती है उसमें सिर्फ एक शब्द का मीनिंग दिया गया होता है, जबकि जो encyclopedia है उसमें आर्टिकल्स दिए गए होते हैं, ठीक है, उसमें एंट्रीज लिखी गई होती हैं। सो this is encyclopedia. और कुछ फेमस इंसाइक्लोपीडियाज भी हैं जैसे encyclopedia Britannica, Catholic encyclopedia, encyclopedia of life, encyclopedia of philosophy etcetera. ये कुछ इंसाइक्लोपीडियाज भी हैं। अब बात करते हैं करैक्टरिस्टिक्स क्या क्या है किसी encyclopedia की। सो जो encyclopedia होता है उसमें वैरायटी ऑफ थिंग्स होती हैं, जैसे मैप्स दिए गए होते हैं, पिक्चर्स दी गई होते हैं, पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशंस होती हैं किसी भी encyclopedia में, ठीक है। और जो encyclopedia है उसमें उसको डिवाइड किया गया होता है आर्टिकल्स में, एंट्रीज में, ठीक है।
जो अल्फ़ाबेटिकली उसमें दी गई होती हैं, किसी भी अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में वो आर्टिकल्स या फिर एंट्रीज लिखी गई होती है encyclopedia में। और जो एनसाइक्लोपीडियाज एंट्रीज वो लॉन्गर होते हैं और उसमें डिटेल दी गई होती है उस टॉपिक की, ठीक है, और वेल ऑर्गेनाइज्ड होते हैं encyclopedia. Encyclopedia comes in all sizes, ये अलग अलग साइजेस में भी होते हैं, जैसे कुछ वॉल्यूम्स में होते हैं, एक encyclopedia के अलग अलग पार्ट्स होते हैं, या फिर एक छोटा सा encyclopedia भी होता है जिसमें किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के बारे में उसके अलग अलग एस्पेक्ट के बारे में लिखा गया होता है, ठीक है। एंड अल्फ़ाबेटिकली अरेंज्ड कंटेंट होता है उसमें, अल्फ़ाबेटिकली जो भी टॉपिक हैं वो उसमें दिए गए होते हैं। और जो encyclopedia होते हैं वो आपको ऑनलाइन भी मिल सकते हैं, आप ऑनलाइन भी encyclopedia पढ़ सकते हो और आप रिटर्न जो भी लैंग्वेज होती है उसमें भी encyclopedia आप पढ़ सकते हो, ठीक है। सो यहाँ पर हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है THESAURUS DICTIONARY और encyclopedia का। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके जाना, सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। And thank you so much for watching, bye bye, take care.